नीव एरा हॉस्पिटल एंड रिसर्च इंस्टिट्यूट के सयोग से नाकपुर स्टेशन पर 24 बाएस साथ आपाच चिकिस्ता सेवा सहित मीनी आईसी यू वा मेडिकल स्टोर के शिर्वाद गुरुवार से हुई है इसका उधकाटन मत्यन रेलवे के मंडल रेल प्रबंध करिचा खरे लोकमत एडिटोरियल बोर्ड के चेर्मेन वराज सभा के पूर्व सांसत विजय दर्डा पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार वमनपा आयुक्त राधाकृष्ण बी की मौजूतकी में संपन्न हुआ निवरा हॉस्पिटल एंड रिसर्च इंस्टिट्यूट के सयोग से नागपूर स्टेशन 24-7 आपाच्चिकेट सा सेवा सहित मेनी आइसीउ वर मेडिसीन स्टोर के शुरवा की गई इसका उपखाटन मध्य रेलवी की मंदल रेल प्रभंद करिचा खरे लोकमत एडिटोरियल बोर्ड के चेर्मेन वराज सफा के पूर्वसांसत विजे दर्डा पुलीस आयुक्त अमितेश कुमार एवं मनपायुक्त राधाकृष्ण बी की मौजूदगी में हुआ इस दोरान निवरा हॉस्पिटल के संचालक आनन संचीती, डॉक्टर निलेश अगरवाल, डॉक्टर निधीश मिश्रा एवं उजवल पगारिया आदी उपस्तित थे भारतिय रेल और निवरा हॉस्पिटल की ओर से नागपुर के रेलवे स्टेशन पर यात्रियों के लिए जो है बहुत ही अनोखी और सरानिय पहल के साथ जो है निवरा हॉस्पिटल द्वारा 24 by 7 इमर्जंसी सेवा का जो है यहाँ पे आज उपनिंग किया गया है हॉस्पि हम देख रहे हैं कि यहाँ पहले नहीं थी सुविदा क्योंकि हम कई बार देखते हैं कि यात्री जो होते हैं कई बार इमर्जंसी आती है और ऐसे टाइम पर उन्हें खास सुविदा जो रहती है वक्त पर सुविदा जो रहती है इस वास्ते कि वह नहीं मिल पाती है और उस बोर्डिंग के साथ-साथ गुजरने वाली ट्रीनों की विभिन्न जरुरतों को पूरा करता है। यह शहर बत्य भारत का सबसे बड़ा चिकेसा केंद्र भी है। जहां अंतरिक महराश्र, मध्यप्रदेश और च्छतिसगर से कई मरीज आते हैं। नागपूर रेलवेस्टेशन पर निर्मित मीनी आईसियो और फार्मसी के साथ एमर्जेंसी मेडिकल रूम की उपलबधता से गूल्डन अवर में मरीजों की जान बचाने में कामियाबी हासिल होगी। निवरा ने प्लैटफॉर्म एक पर मीनी आईसियो आपतकालिन चिकेसा सेवा वर मेडिसीन स्टोर शुरू किया है जहाँ बाहरी मरीजों के साथ ही साथ प्लैटफॉर्म के यात्रियों का भी इलाज हो पाएगा। साथ ही यहाँ यात्री रूग्यों को सौ रुपे नाम माईगी। इस दारान लोकमत एडिटोरियल बोर्ड की चेर्मेन विजे दर्डा ने शुपकामनाय देती हुए कहा कि नागपुर स्टेशन से रोजाना हजारों यात्री सफर करते हैं। स्टेशन पर ही अब गंभीर मरीजों को ततकाल आपत कालिन्ची के साथ सेवा उपलब होने का उनकी जान बचाने में मदद होगी। मध्य रेलवे मंडल की रेल जाखरे ने कहा कि इस उपकरम से यात्रीयों को काफी लाब हो पाएगा। बारतिय रेल और जो न्यूरा वस्पितल के संईकटतवा उधान से जो है रेलवे स्टेशन पर हॉस्पिटल का जो है यह आँ पर आज ऊपनिंग किया है एफमारे साथ जो है यूलगी है सब्क है जी आज उसम साषी अनगा किया बतां। पहली फेसिलिटी है जो नागपूर में डेवलाप की गई है और यह पासेंजर्स को जब एमर्जेंसी मेरिकल रिक्वार्मेंट होता है उसके लिए है यहां पे फार्मसी की सुविधा एक इस यू भी है ओपीडी की फेसिलिटी है यह पहली यह बहुत यूसफुल रहेगा क्योंकि कई बार ऐसे पेशिंस होते जिनको इमीजेट इटेंशन की जरुवत होती है ट्रें से तुरह उतार के उनको उपचार देना होता है तो उसके लिए यह बहुत ही यूसफुल फेसिलिटी है आम जंता के लिए और पासेंजर् से हम जानेंगे कि जिस तरह से हम कई बार देखते कि इमर्जंसी जो ट्रेन में आती है उसके बाद यह जो पहल की गई है यह बहुत ही सरानिय क्या बताओ बहुत अच्छा यह स्टेप लिया गया है मैं रेल्वे रेपार्टमेंट को और विशेशकर के निवेरा उस्पिट से उनको एक कॉन्फिडेंस आएगा और उनको एमर्जंसी में उनको एक अच्छी ट्रीटमेंट मिल पाएगी है जानेंगे कि जो नापूर के रेल्वे स्टेशन पर यह पाहल की गए आप क्या बताना चाहोगी कि सबसे पहले मैं कि रेल मंतिरी यो हैं सबस्क्राइब को और यहां की डियारम को भी बदा देना चाहूंगा कि उन्होंने इस एक महतर बुना सुविदा यहां पर उपलब्दा कराई है बहुत सारी उपलब्दा होती है सुविदायम और उसके अंदर हेल्थ केर जो है यह बहुत इंपोर्ट है और फिर उसमें बहुत बार क्या होता है छोटी उड़ी भी चीह हो एती जिसके लिए इसके आउश्यक्ता होती है तो यह सोचकर उन लोगों ने जो निर्णे लिया राष्टी लेवल पर निर्णे लिया उसके लिए मैं अश्विनी जी को भी बदाई देता हूं और चेर्मन रेलबोर को भी बदाई देता हूं और साथ ही साथ में हमारे डॉक्टर आनान संचिती जी जो है जो एक होनार डाक्टर है और विशे जाने इनके अंदर सम्विधना है कि कोई भी कॉमन भी आद्मी आ जाए या कोई भी वी आई पी आ जाए एक रिसी ट्रीट्मेंट देने का उनका जो स्वभाव है यह सबसे महतोपूर्ण है और यहां पर आईसियो की भी विवास्ता है दवा की भी विवास्ता है आने वाले वेक्ति को तपासने की भी विवास्ता है और जरूत पड़ी तो वाँ एम्बलंस की भी विवास्ता है तो यह सारी विवास्ता है कि यह इसलिए बदाई के पात रहे है मुझे विश्वास है कि जो यह पहल यहां पर रेली ने उठाई तो मैं डियरे मैडम जो है उनको भी बदाई देता हूँ और साथ ही साथ में और इसलिए आपने देखा होगा कि इस शहर का जो अंग है तो यहां पर मुटस्विल कमिशनर साब भी आये वे हैं कि मीडिया करके मैं भी यहां पर हूं हमारे बीच में पुलिस कमिशनर भी थे और सब देखते वे जो है तो मैं फिर एक बार रेल मंत्री को रेल जो देखें उनको और यहां की मैडम सो को बदाई देता हूं धन्यवाद हम सबको मौल में यह नाखपूर स्टेशन बारत में सबसे सेंट्रल में बाइटा है एक्चली नार्थ सब्सक्राइब जाने वाले सारे ट्रेंस इधर क्रास होता है सब वेरी बीजिस्टेशन है ऐसे एक इंपर्टन माय आइकानिक स्टेशन में ऐसे परगार का हॉस्पिट हेल्थ के रिलेटेट फर्स्टेश एंड आइसी उ तक का सुविधा उपलबद करके देने के एक अच्छा निर्ने मिनिस्ट्री ने लिया है उसको आज उपन हो गया इसलिए मैं इधर का डियार में और इस योजना में जुड़ा हुए निवेरा हॉस्पिटल को मैं बहुत इस आपतकालिन चिकितसा कक्षक के उधगाटन के बाद हमारी टीम ने प्लैटफॉर्म पर यात्री से बाद चेत के इस दोरान यात्री ने बीसे नियूस समक्ष अपनी प्रतिक्रिया साजा की है और यह जो सरकार ने किया है बहुत अच्छा किया है जो यात्रियों के नियूरा हॉस्पिटल एंड रिसर्च इंस्टिटूट के सयोग से नाकपूर स्टेशन पर 24-7 आपाच चिकितसा सेवा यात्रियों के लिए प्रदान की जाएगी इसके साथ ही स्टेशन पर नियूरा की एंबुलेंस चोईज घंटे सेवा सुविधा की गुनवत्ता पर र यह जो उपक्रम चाल हुआ है सेंट्रल इंडिया में फर्स्ट और संभवता इंडिया में ऐसे टाइप का जहां पर आईसी ओ फैसिलिटी भी अवेलेबल हो रेलवे प्लाटफॉर्म पर जहां 24 घंटे डॉक्टर्स, नर्से, स्टाफ, फार्मसी अवेलेबल हो यह शायद जो टेंडर से किया गया, रेलवे को इस उपक्रम के लिए सरहानी हैं हम बधाई देते हैं, निवेरा होस्पिटल यह कोशिश करेगा कि जितने पेशन्ट इमर्जंसी के हम अटेन कर पाए, यदि हम दो पेशन्ट की भी जान बचा पाए, तो यह हमारे लिए बहुत बड़ कि EVERYTHING can be provided at the station itself, this is why this concept of emergency medical services has been started at the hospital, at the railway station. dr. nidish mishra, cardiologist, u area hospital, basically हम ने step लिया है, railway के सरयोग से, इसका main purpose है, emergency facilities पौरइट करना, है, especially medical emergency like किसी कोई patient अगर नीडी है, railway travel करते हुए अगर किसी कुछ problem होती है, like किसी को heart की problem होई है, किसी को lose motions हुए, किसी को blood pressure कम हो गया, तो सारी चीज़े अपन immediately यहां पर facilities provide करें कि यहां पर हमें ICU की facility अच्छे से दी हुई है, तो हमारे जो डॉक्टर हैं, यहां पर 24-7 रहने वाले हैं, एक कोडिनेटेट स्टाफ है अपना पूरा, तो हम सारी कोशिश करेंगे कि हम बेस्ट फेसिलिटीज अपने रेल्वे स्टेशन पे ही दे पाएं. यह जो फेसिलिटी जो है व्यात्रियों के लिए रहेगी, इसके निये चार्जेज में कुछ मतलब गॉर्मेंट का पूर्मेंट का रुपाउट इसका रुपाउट पेसिलिटीज के पास आई एन आर पे एन टिकेट रहेगा, उन्हें सीफ हंटेट रुपीज हम चार्ज करने चांगली एक CSR फंड मनोंजे जाले ला है, तेको चांगली सुविदा है यात्री लोकान सटी, करना यजा पूरी यात्री लोकान ना 24-7 सुविदा मिलत नो थी, करना आमाला रेल्वे हॉस्पीटल में डाक्टर बुलावे लागत होते, आनि कजी कदी पेस्टन केला जस्त मिलना रहे है, आनि नामेनीन चार्जिस में दे सानम तो इला जो ही मेडिकल शॉप नो तो आमचा कड़े मेडिकल शॉप पन जाले ला है, तेको ना लाई, जो दवाई ची जो राव सकता है, ती दवाई सुद्धा, ही के रेल्वे स्टेशन लाई, 24-7 मेड़े. द्यारे मेडम का सहाता में ये इतना अच्छा चीज हुआ है, जो पैसेंजर के लिए, जो प्रॉब्लेम पहले होता था, मारे टीट्मेंट, माने मौडरन टाइप का टीट्मेंट मिलेगा, और एमर्जेंसी एगर किसी का कोई अच्छा बाइप का सब्सक्राइब का टीट्मेंट, मेडिकल असिस्टन जोड़ी होगा, अच्छा च्छा तो तुरंथ हो सता ही एमर्जेंट में, मेडिसीन भी 24-Hours अभी लेविल होगा, और यह से भी करही रहा है उसके लिए अमूलेंस भी रहेगा, और सब से रहेगा वो हमलोग help कर पाहेंगे. मध्धरेल और शहर के प्रसिद दनिवरा, हॉस्पिटल और रिसर्च इंस्टिटूट के सयुक्त तत्वावधान में, बहुती सरानिय पहल 24-7 अपतकालिन चिकेटसा सेवा को यात्रियों के सेवा में नाम मात्र शुल्क में शुरू किया गया है, जिसका उत्खाटन लोकम मेडिया से हाथों किया गया, निच्छे थी इस आपतकालिन कक्ष के इंडर मांड से यात्रियों को लाब होगा हमारे साथ डॉक्टर आनन संचेती जी है, उनसे हम जानेंगी कि इस अनो की पहल के बारे में, हम अकसर देखते कि इमर्जंसी होती है, रेल में जो यातरी रहते हैं, जो बहुती दूर का यातरा करते हैं, उन्हें कभी-कभी इमर्जंसी आती है, ऐसे टाइम हेल्थ की देना चाहता हूं कि उन्होंने न्यू एरा हॉस्पिटल के साथ जो टाइप किया है और सर्वीस देने का हमें आउसर दिया है, उसके लिए सभी का धन्यावाद, जो हमें समझ में आया है, यहां के रेलवे, आधिकारियों के द्वारा के रेलवे में, जो इनको परिशानी ह होती है, ट्रेन में इमर्जनसी जाती है, पेशन्ट को दवाईया टाइम पे नहीं मिलती है, उस सुवीदा को देखते हुए, उन्होंने सेंट्रल रेलवे ने कुछ एक जगह आइडेंटिफाई करके दिये, जहां पर हमने एक छोटा इमर्जनसी आईस्यू बेड जैसा क् तो हम उसे हॉस्पिटल में तुरण शिफ्ट कर पाएंगे, तो इसका लाब सारे पैसेंजर्स को, इवन ये एरिया के बाकी लोगों को, रेलवेस के स्टाफ को, अधिकारियों को, उनके परिवार को, सबको ये सुवीदा बहुत लावदायक रहेगी और काफी कम फीज में ये व्यवस्ता शुरू की गई है, आपने जैसे बोला है कि कम फीज में ये व्यवस्ता रहेगी, तो हम जानते कि रेल ऐसी है, इसमें कोई भी सफर करता है, मतलब गरिब तपके से लेके अमिर तक, तो ये जहाँ जनरल में जो लोग ये करते हैं, यात्रा करते हैं, उन्हे वह एसी क्लास का रहो या फर्स क्लास का रहो जनरल रो, रेलुए पासेंज़र का यहां अगर टिकेट मिल गवेड तो उसको एक्दम नॉमिनल फीज में ही सारा ट्रीटमेंट दिया जाएगा, जो लेवल का ट्रीटमेंट लगेगा वुन वह लेवल की ट्रीटमेंट इमर्जन्सी है चाहे वो कोई भी क्लास का रहो जनरल क्लास का भी रहा तो भी उसको एम्बुलेंस में तुरंट हॉस्पिटल शिफ भी किया जाएगा वो भी नीशुक्ल किया जाएगा नॉमिनल फिया ने सिर्फ सव रूपय ही हर पेशन्ट को चार्ज कर सकते हैं और दवाईयों की शौप महां है तो सारे मरिज महां से दवाईयां भी ले सकते हैं तो अभी प्लाटफॉर्म के बाहर जाने की किसी को जरुरत नहीं है और अगर रेलवे के वायरलेज द्वारा हम को मैसेज मिलता है कि कोई स्टेशन वर्दा से स्टेशन सपोज पेशन्ट सिरियस हुआ है और नाकपूर आना है तो हमारी डॉक्टर की टीम स्टेशर के साथ इमर्जेंसी दवाईयों के साथ वो बोगी के सामने खड़ी रहीगी और उसके बर्त पे जाके भी इलाज चुर कि पता नहीं मीनी आई सीओ कहीं बना है या नहीं पर बॉम्बे में दादर में कल्यान में दो तीन जगह तो मुझे पता है कि इसी फैसिलिटी दवाई के दुकान के साथ और डॉक्टर आवेबिलीटी की शुरू तो है पर शायद हमने जो मीनी आई सीओ और इमर्जेंसी और सारे ट्रीटमेंट इवन जो बोलते हैं कि इंपॉर्टन टाइम आफ्टर हार्ट अटक वेस्ट नहीं होना चाहिए उसके लिए भी हमने वो ट्रीट कमेंट या इंजेक्शन देना या डीफिविलेटर ट्रीटमेंट वो सारी चीजे क्राइश कार्ट के सा बेला ही रेल्वेस्टेशन है यह तो बोल पाएंगे थैंक यू तो हमने देखा कि मद्य भारत का नागपुर रेल्वेस्टेशन पर न्यूरा हॉस्पिटल और रेल विभाग के सयुक्त तत्वाधान में एक हॉस्पिटल शुरू किया गया है जहां रेल यात्रियों को चितिजादेश मुख बीसे नियूज नागपुर